वेलकम यूट्यूब आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ आप किस तरह से बाइपास कर सकते हैं जीमेल अकाउंट को इन एंड्रोइड लॉलीपॉप वर्जन वेन यू हार्ड रिसेट यूर फोन सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास नोट 3 एंड्रोइड मोबाइल है सैमसंग का तो आप हार्ड रिसेट करेंगे वॉल्यूम अब बटन दमाएंगे पावर बटन दमाएंगे जैसे ही सैमसंग लिखा आएगा आप पावर बटन छोड़ देंगे जिससे कि ये फ्रेंड्स रिकवरी मोड में आ जाएगा सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये रिकवरी मोड पर आ चुका है इस वक्त आपको कुछ नहीं करना है आप सबसे पहले वाइब डाटा फैक्टर रिसेट पर जाएंगे पावर बटन से इसको स्लेक करेंगे and yes delete all user data so friends ये देख सकते हो आप formating हो रहा है ये friends formating हो चुका है अब आप simply wipe catch partition पर चाहेंगे and इसको wipe catch partition पर चाहेंगे हो गया है तो आप इसको reboot करेंगेef तो यह रिसेट हो चुका है अभी इस फ्रेंड्स थोड़ा टाइम लेगा फॉर्स्ट बूट लोडिंग तो मैं वीडियो पोज कर रहा हूं ओकेई फ्रेंड्स तो यह हार्ड रिसेट हो चुका है बट फ्रेंड्स में प्रॉब्लम इस जब आप इस पर स्टार्ट क्लिक करते हैं So friends, skip करते हैं, So friends, ये इस पे अटक जाता है, इसके आगे नहीं बढ़ पाता, और एक और प्रोब्लम कई फॉन्स में आती हैं कि Gmail वे डालते रहते हैं, कुछ भी नहीं होता है, तो आप क्या करेंगे? So friends, इसके लिए आपको एक चाहिए होगी USB OTG drive, जो कि आप देख सकते हैं, Simply आपको कुछ नहीं करना, इस drive के अंदर एक application है, जो कि install हुई हुई है, means download हुई हुई है, मैंने description पे application का link डाल रखा है, आपने कुछ नहीं करना है, Simply उस application को अपने USB और किसी भी card reader वगरा में डाल करना है, तो Simply friends, आप देख सकते हैं, कि आप इस OTG को इस पे connect करेंगे, let me connect, so मैंने friends इसको connect कर दिया है, और आप friends देख सकते हैं, जैसे ही मैंने connect किया, यह अपने आप खुल गया, so friends, आपको इस app पे जाना है, Samsung Bypass Google Verify app, आप इस पे click करेंगे, and friends, आप इस पे, इसमें install blog का यह setting आ रही है, तो आप settings में जाएंगे, and unknown sources पे click करेंगे, hit करेंगे, unknown sources, and allows, okay, okay friends, now इस app को friends, आप install करेंगे, install, so friends, यह install हो चुकिया, आप इसको open करेंगे, so friends, आप देख सकते हैं, कि इसमें आपके phone की पूरी setting खुल गई, तो आपको simply कुछ नहीं करना है, आप generals में जाएंगे, and दुबारा backup and reset का option क्लिक करेंगे, and simple factory data reset करेंगे, and reset device, erase everything, so friends, आप देख सकते हैं, कि यह दुबारा से erase होगा, अब जब erase होगा, तो इसके बाद friends, आप से gmail id नहीं मांगेगा, so friends, अभी आप देख सकते हैं, यह देखिए friends, यह दुबारा से erase हो रहा है, okay friends, तो यह hard reset हो चुका है, अब आप skip करेंगे, अब आप से friends, कुछ नहीं मांगेगा, अब आप यह next भी कर सकते हैं, and I understand, next, oh yes, next, so next, कोई भी नाम डाल सकते हैं, next, next, then, next, next, skip, पहले skip नहीं हो रहा था friends, अब हर चीज़ skip हो जाएगी इस पर, finish, टडा, so friends, आप देख सकते हैं, यह पूरा fully working conditions में, हो चुका है, अब आप कुछ भी यूस कर चकते हैं, so, thank you for watching my video, if you like, please subscribe,